हेलो गाइस, आज हम लोग देख रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक निर्वाचन आयोग से संबंधित है और यहाँ से लगभग एक क्वेश्चन पुटअप होने के चांसेस बने ही रहते हैं। तो आते हैं निर्वाचन आयोग पर। कहता है मुख्य निर्वाचन आयुक्त। देखिए निर्वाचन आयोग में तीन मेंबर होते हैं, एक मुख्य होता है, दो इसके अन्य होते हैं, ठीक है। तो कहता है मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। निर्वाचन आयोग का गठन कब किया गया था? तो 1950 में किया गया था। निर्वाचन आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में निहित है? तो अनुच्छेद 324 में निहित है निर्वाचन आयोग का गठन, ठीक है। कहता है निर्वाचन आयोग ने स्थापना के समय एक सदस्यीय आयोग के रूप में कब तक कार्य किया? यानी जब निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था तभी एक सदस्यीय था और ये 1989 तक, 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी तक ये एक सदस्य ही बना रहा। इसके बाद ये त्रिसदस्यीय, तीन सदस्यीय बना था, ठीक है। 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को निर्वाचन आयोग को किस प्रकार का आयोग बनाया गया था? तो ये तीन सदस्यीय बनाया गया था, एक अध्यक्ष, दो इसके उपाध्यक्ष हुआ करते थे। यहाँ से अगला क्वेश्चन है, कहते हैं निर्वाचन आयोग को पुनः एक सदस्यीय कब बना दिया गया? तो 1990 में फिर से इसे पुनः एक, एक सदस्यीय बना दिया गया था, ठीक है। आगे कहता है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पूछे नहीं जाते हैं, ये आपके पीसीएस लेवल के क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी आपको पता तो होना चाहिए कम से कम। कहता है वर्तमान में निर्वाचन आयोग में कितने आयुक्त होते हैं? तो एक मुख्य होता है, दो अन्य होते हैं। निर्वाचन आयोग किस प्रकार का निर्णय लेते हैं? तो बहुमत के आधार पर निर्णय लिया करते हैं तीनों। मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य निर्वाचन आयुक्त का वेतन भत्ता किस पर भारित होता है? तो तीनों का भारत की संचित निधि पर भारित होता है। और देखिए मुख्य निर्वाचन आयुक्त यानी जो आपका भारत का निर्वाचन आयोग होता है वो पूरे देश के चुनाव आयोग चुनाव करवाता है। इसके बाद राज्य के विधानसभा के चुनाव होते हैं वही करवाता है, ठीक है। जबकि जो राज्य का चुनाव आयुक्त होता है वो परिषदीय चुनाव करवाता है, आपके जैसे आपका नगर पालिका है, है ना, ग्राम पंचायत है, इनके चुनाव करवाता है वो। कहता है मुख्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल कितने का कितने का होता है? तो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले हो जाए। यहाँ से अगला क्वेश्चन है, कहता है मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो अपना त्यागपत्र किसे दे सकता है? तो अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं, क्योंकि राष्ट्रपति ही नियुक्त करते हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से किस प्रकार हटाया जा सकता है? तो संसद की संसद द्वारा पारित महाभियोग के आधार पर ही हटा सकते हैं। आगे कहता है मुख्य निर्वाचन आयुक्त के विरुद्ध महाभियोग की प्रक्रिया किस न्यायालय के न्यायाधीश की महाभियोग प्रक्रिया के समान होती है? तो जिस प्रकार से उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाते हैं उसी प्रकार से मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हम हटा सकते हैं। अन्य निर्वाचन आयुक्तों का कार्यकाल कितने समय का होता है? तो इनका कार्यकाल होता है छः बासठ का, ठीक है। मुख्य का सिर्फ होता है छः पैंसठ का।
कहता है अन्य निर्वाचन आयुक्त अपना त्यागपत्र कैसे देते हैं? तो तीनों राष्ट्रपति को ही देते हैं, क्योंकि तीनों को राष्ट्रपति ही नियुक्त करता है। आगे कहता है निर्वाचन के अधीक्षण, निर्देशन तथा नियंत्रण करने वाली संस्था का क्या नाम है? तो निर्वाचन आयोग नाम है। निर्वाचन आयोग क्या है? एक संवैधानिक निकाय, क्योंकि संविधान में इसका उल्लेख अनुच्छेद 280 में, नहीं सॉरी दो सौ अस्सी में नहीं, 324 में, ठीक है। कहता है भारत के प्रथम निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो सुकुमार सेन थे। भारत का प्रथम कार्यवाहक मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो श्रीमती वी एस रामादेवी थी और ये महिला थी। मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सहायता के लिए प्रादेशिक निर्वाचन आयुक्त को कौन नियुक्त कर सकता है? तो राष्ट्रपति नियुक्त कर सकता है। संसद तथा राज्य विधानमंडल के निर्वाचन में निर्वाचक नामावली कौन तैयार करता है? तो निर्वाचन आयोग, केंद्र का है ये, केंद्र का निर्वाचन आयोग तैयार करता है। राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में निर्वाचक नामावली कौन तैयार करता है? तो ये भी काम निर्वाचन आयोग का होता है। निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन कौन करता है? तो निर्वाचन आयोग करता है। परिसीमन आयोग अधिनियम संसद द्वारा कब पारित किया गया था? तो उन्नीस सौ बावन में पारित किया गया था। निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का प्रावधान कब किया गया? तो प्रत्येक दस वर्ष में परिसीमन आयोग आता है, ठीक है, जनगणना के बाद। आगे कहता है निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन के लिए किसे गठित किया जाता है? तो परिसीमन आयोग को गठित किया जाता है परिसीमन करने के लिए। परिसीमन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो मुख्य निर्वाचन आयोग होता है। परिसीमन आयोग के अन्य दो सदस्य की नियुक्ति कौन करता है? तो उनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति ही करता है। परिसीमन आयोग के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया जाता है? तो उच्चतम या उच्च न्यायालय के पूर्व या वर्तमान न्यायाधीश को नियुक्त करते हैं परिसीमन आयोग में। आयोग कहता है आयोग की सहायता के लिए कौन नियुक्त किए जाते हैं? यानी जो परिसीमन आयोग होता है उसके लिए कौन नियुक्त किए जाते हैं? तो दो से सात तक सहायक सदस्य नियुक्त किए जाते हैं इसमें। ये नहीं पूछता कभी भी क्वेश्चन। सहायक सदस्य किसके किससे सदस्य होते हैं? ये आपके लोकसभा या राज्य विधानसभा के सदस्य होते हैं। परिसीमन आयोग गठन कौन करता है? तो संसद करती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कहता है प्रथम परिसीमन आयोग कब गठित हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में गठित हुआ था। दूसरा तथा तीसरा नहीं पूछेगा आपसे, लेकिन दूसरा आपका आया था उन्नीस सौ इकसठ में और तीसरा उन्नीस सौ सड़सठ में। लोकसभा का अगला परिसीमन कब होगा? तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, 2026 में अगला परिसीमन होगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके तहत ही लोकसभा में सीटों की संख्या, राज्यसभा में सीटों की संख्या बढ़ेगी, ठीक है। लोकसभा या विधानसभा के प्रत्येक सामान्य या मध्य अवधि चुनाव के लिए चुनाव के पूर्व किसे तैयार किया जाता है? तो निर्वाचक नामावली तैयार की जाती है हर पाँच साल में जब भी चुनाव होते हैं। निर्वाचक नामावली में शामिल होने की न्यूनतम आयु क्या है? तो अठारह वर्ष है।
इकसठवें संविधान संशोधन इंपॉर्टेंट है के पूर्व न्यूनतम आयु क्या निर्धारित थी? यानी इकसठवां संविधान संशोधन जो हुआ था उसके पहले वोट डालने की उम्र क्या थी? तो उसके पहले इक्कीस वर्ष थी। निर्वाचक नामावली में शामिल होने के लिए क्या आवश्यक है? तो भारत का नागरिक होना आवश्यक है। विभिन्न राजनीतिक दलों को किसके द्वारा मान्यता दी जाती है? तो राजनीतिक दलों को निर्वाचन आयोग के द्वारा ही राज्य स्तरीय, संघ स्तरीय निर्वाचन दल का दर्जा दिया जाता है। राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करने के लिए कौन सा मापदंड निर्धारित करता है? तो निर्वाचन आयोग ही मापदंड निर्धारित करता है। चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल की मान्यता प्राप्त करने वाले दल को किस प्रकार की मान्यता मिलती है? देखिए, चार या अधिक राज्यों में उसने राज्य स्तरीय दल का मान्यता मिल गई है तो उसे हम राष्ट्रीय दल घोषित कर सकते हैं। ठीक है, ये सब निर्वाचन आयोग ही करता है। राजनीतिक दलों को आरक्षित चुनाव चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो दलों को आरक्षित चुनाव चिन्ह जो होता है निर्वाचन आयोग ही प्रदान करता है। किसकी मान्यता प्राप्त दल के विभाजन पर चुनाव चिन्ह के विवाद पर निर्णय कौन करता है? देखिए, मान्यता दल के विभाजन पर चुनाव चिन्ह के विवाद का निर्णय जो होता है निर्वाचन आयोग करता है। जैसे मान लीजिए कोई ये भाजपा है, भाजपा में अगर विभाजन हो गया तो जैसे विभाजन हो गया तो अब वो कमल है तो उसका आधा हिस्सा आधा तो तोड़ेंगे नहीं, तो वो कौन सा चिन्ह कौन पार्टी लेगी, कौन सा कौन सा जो विभाजन हुआ है उनमें से कौन किसको सिंबल दिया जाना चाहिए, तो ये निर्णय जो होता है निर्वाचन आयोग करता है। निर्वाचन आयोग के उक्त निर्णय के विरुद्ध कहाँ अपील की जा सकती है? तो उच्चतम न्यायालय में अपील की जा सकती है। चुनाव के दौरान चुनाव प्रेक्षकों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो निर्वाचन आयोग के द्वारा की जाती है। ये क्वेश्चन नहीं पूछता है। इसका मतलब ये है कि जो चुनाव, जब चुनाव चल रहे होते हैं तो चुनाव चेक करने के लिए उसकी नियुक्ति कौन करता है, है ना, तो चुनाव आयोग ही करता है। मतदान में धांधली होने की स्थिति में किसके द्वारा चुनाव रद्द किया जा सकता है? तो निर्वाचन आयोग को यह शक्ति प्राप्त होती है कि वो निर्वाचन रद्द कर दे। आगे कहता है किसी चुनाव क्षेत्र में कुछ मतदान केंद्रों के मतों को निरस्त करके वहाँ पुनः मतदान कराने की आज्ञा कौन दे सकता है? तो निर्वाचन आयोग ही देता है। संसद या विधानमंडल में कोई स्थान रिक्त होने पर कौन सा चुनाव करा, कौन चुन, कौन चुनाव करवाता है? तो उन्हें हम उपचुनाव बोलते हैं और ये भी चुनाव आयोग ही करवाता है। उपचुनाव कौन करवाता है? तो निर्वाचन आयोग ही करवाएगा, सीधी सी बात है, क्योंकि चुनाव करवाना इसी का काम होता है। किसी उम्मीदवार को चुनाव के लिए आयोग घोषित कर सकता है कौन? निर्वाचन आयोग घोषित कर सकता है। निर्वाचन आयोग राष्ट्रपति को किस प्रश्न पर सलाह दे सकता है? तो संसद सदस्यों की अयोग्यता पर, क्योंकि संसद सदस्य चुनाव योग्य हैं या नहीं, इसकी अयोग्यता पर निर्णय करना राष्ट्र संसद का कर्तव्य है, ठीक है। और राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग से सलाह माँगता है इस बात पर कि आपके जो सदस्य हैं वो चुनाव लड़ सकते हैं या नहीं लड़ सकते हैं, ये संसद तय करती है।
निर्वाचन आयोग विधानमंडल के सदस्यों को अयोग्यता के प्रश्न पर किसके किसे सलाह देता है? तो राज्यपाल को देता है। राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता कौन निर्माण करता है? तो निर्वाचन आयोग करता है। उम्मीदवारों द्वारा चुनाव में व्यय कितनी राशि करेगा यह तय तय कौन करता है? तो ये भी निर्वाचन आयोग ही तय करता है। इसके बाद अपनी बात करते हैं प्रोजेक्ट मिशन ग्रीन इंडिया की। तो ये इंपॉर्टेंट मिशन है, इंडिया का मिशन है ये। इसके तहत आपको जुड़ना चाहिए ताकि जो हमारी लाइफ एक्सपेंसी है यानी जीवन प्रत्याशा है जो, उसे हम अपने पेड़ों को लगाकर ही हम बढ़ा सकते हैं। बाकी हम कितना भी अच्छा खाते रहें, कितना भी अच्छा पीते रहें, जब तक हमें शुद्ध वायु नहीं मिलेगी तब तक हमारी जो जीवन प्रत्याशा है वो कभी भी आगे बढ़ नहीं सकती है। ठीक है, तो इसके तहत ही आप पेड़ों को लगाएं, उनकी सेवा करें और जितना ज़्यादा अधिक से अधिक हो सके इन पर योगदान दें। तो इस वीडियो में इतना ही। चुनाव आयोग जो था हमने इंपॉर्टेंट था टॉपिक हमारा, हमने कवर किया। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, tata, bye bye.